मत्रप्रदेश उजेन की नागदा तहसील में अग्यात हमलावर ने दिन दहाडे वेप नेता राकु चौधरी को गोली मार कर मौत के घाट उतार दिया है पतादे एक एक हुई इस घटना के बाद तहसील में तनाव की स्थिती बन गई है बजरंग दल कारिकर्टाओं ने नागदा के बाजार को पूरी तरह से बंद करा दिया है मिली जानकारी के निसवार राकु चौधरी विश्व हिंदू परिशद के नगर सहीं उजक थे और प्रापटी का भी व्यवसाय करते थे जैसे ही हिंदूवादी नेता और कारिकर्टाओं को चौधरी की मौत की जानकारी लगी तो उन्होंने आक्रोश हुष नागदा के बाजार को बंद करा दिया मौके पर पहुँची पुलिस को घटना स्तल से एक देसी कट्टा और चली हुई गोली बरामद हुई है बता दे वहीं हत्यकांट के मुख्य आरोपी को पुलिस ने हिरास्त में ले लिया है माहुल चांद कराने के लिए S.P. ने वरिष्ट अधिकारियों को नागदा भेजा है वहीं भारी मात्रा में पुलिस बल मौके पर मौचूद है यह लगबग डेड़ वजे के आसपास का घटनक्रम है जिसमें एक आफिस में बैठे हुए अव्यक्ति के साथ एक गोली मारके उसके अत्यकी गेती और हमने मुख्यारोपी को पकड़ लिया है मुख्यारोपी से पूच्टाज की जा R policy की जा रही है कि इसमें इसके पीछे अगर किसी तरह का कोई शड़य अंत्र है और माकी लोग को अगर कोई शामिल है उसका पता लागाने के लिए हमारी पूरी टीमे लगी हुई है